नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learn technical में। फिर से लेके आया हूं दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन जो कि है एटॉमिक रिसर्च सेंटर की तरफ से। सभी भारतीय इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इवन रिलैक्सेशन का लाभ भी आपको जो है वो मिलने वाला है। ग्रुप सी के लिए दोस्तों आवेदन मांगे गए हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो काफ़ी सारी वैकेंसीज है, लगभग जो है वो सौ के करीब है, जिनके लिए आपको जो है आवेदन कर देना है। कैसे आवेदन करना है, कौन कौन कर सकता है, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। वीडियो में जो है वो बने रहिए शुरू से लेकर लास्ट तक मेरे साथ, और साथ ही साथ लिंक मिल जाएगा दोस्तों इस नोटिफिकेशन का डिस्क्रिप्शन में, वही लिंक दे दूंगा अप्लाई ऑनलाइन का, और साथ ही आपको जो है वो अप्लाई करके भी बता दूंगा कि कैसे जो है आपको अप्लाई करना है इसके लिए। तो चलिए देखते हैं दोस्तों नोटिफिकेशन में क्या क्या लिखा गया है। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, ऑनलाइन एप्लीकेशन है, किसी और मोड से जो है वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ऑनलाइन मोड से इसके लिए जो है आवेदन कीजिएगा। इकतीस एक दो हज़ार उन्नीस से आवेदन शुरू हो चुके हैं, जो चलेंगे पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस तक। दोस्तों बात करते हैं पोस्ट की। सबसे पहली जो पोस्ट है दोस्तों वो है अपर डिवीजन क्लर्क की, जिसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो 47 है, जिसमें कि ग्रेजुएशन मांगी गई है 50% मार्क्स के साथ। आपने किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएशन की हुई है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बाकी डिजायरेबल जो है वो नॉलेज है कंप्यूटर की, अगर आपको आती है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सब्जेक्ट की डिटेल भी जो है वो मिल जाएगी। एज जो है दोस्तों अठारह से सत्ताईस साल जनरल कास्ट के लिए, ओबीसी के लिए अठारह से तीस साल, एससी के लिए जो है वो अठारह से बत्तीस साल रखी गई है। बाकी दिव्यांग लोगों के लिए जो है वो दस साल की रिलैक्सेशन रखी गई है जनरल के लिए, एसटी के लिए पंद्रह और ओबीसी के लिए तेरह साल की रिलैक्सेशन रखी गई है। सैलरी दोस्तों आपको मिलेगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ लेवल फोर के अंडर, जो कि अच्छी खासी सैलरी है, और इसमें आपको अलाउंस वगैरह जो है वो अलग से दिए जाएंगे। बाकी अगर आप नेचर ऑफ ड्यूटीज़ पढ़ना चाहते हैं वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दूसरी पोस्ट जो है दोस्तों स्टेनोग्राफर ग्रेड तीन के लिए है। इसमें आपकी दसवीं पास होना अनिवार्य है और साथ में स्पीड जो है अस्सी वर्ड पर मिनट की जो है वो स्टेनोग्राफी में होनी चाहिए इंग्लिश की, और टाइपिंग स्पीड इंग्लिश में जो है थर्टी वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए आवेदन जो है वो कर सकते हैं। और ये इसेंशियल है, डिजायरेबल नहीं है, ताकि आपको होनी ही चाहिए आपके पास ये जो चीज़ें। बाकी नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो तेरह है, इसमें भी आपको सब्जेक्ट की डिटेल इसी नोटिफिकेशन में दे दी जाएगी। उसके बाद दोस्तों अगली जो पोस्ट है अपर डिवीजन क्लर्क और स्टेनोग्राफर ग्रेड तीन के लिए सौ सौ रुपये जो है वो फीस रखी गई। ये वही वाली जॉब्स है जिनके बारे में मैंने आपको बताया, तो ये थोड़ा सा है, माफ़ कीजिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों सौ सौ रुपये की फीस जो है आपकी लगने वाली है। अगर आप एस सी एस टी हैं, वुमेन हैं, एक्स सर्विस मैन हैं और फिजिकली चैलेंज्ड हैं तो आपको किसी भी तरह की फीस देने की ज़रूरत नहीं है। ऑनलाइन मोड से आपको जो है वो फीस पे करनी है, किसी और मोड से जो है वो फीस पे मत करिएगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे दोस्तों ने साफ साफ लिखा है कि आपको अगर आप बाहर से जो है वो एग्जाम के लिए जाएंगे, वो एग्जाम देने के लिए आएंगे, तो आपको जो है वो टीए जो है वो भी दिया जाएगा, यानी कि ट्रैवलिंग अलाउंस जो है वो भी दिया जाएगा उनकी तरफ से। तो ये चीज़ें भी यहाँ पे लिखी है, ध्यान से जो है वो देख लीजिएगा। ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है, लास्ट डेट जो है पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस। यहाँ तक दोस्तों आपको जो है इसके लिए अप्लाई कर देना है। तो नोटिफिकेशन में दोस्तों बस यही सब कुछ है। मैं ले चलता हूँ आपको उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर बता देता हूँ कि कहाँ पे जाके आपको जो है आवेदन करना है।
दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको इस लिंक पे आना है। लिंक दूंगा मैं ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां पे क्लिक करेंगे, सीधे इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है अपनी ईमेल, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद आपको नीचे रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद रजिस्ट्रेशन हो जाएगी। उसके बाद जो है आप लॉगिन करके अप्लाई कर पाएंगे इस एटॉमिक रिसर्च सेंटर की जॉब के लिए। सो ऐसे दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को Subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।